हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर सेकंड। यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है स्टेट ट्रू है और फॉल्स। हमने हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है, यहाँ पे ये बताना है कि वो स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। हमने इनको याद नहीं करना है, कहीं आप ये आंसर्स देख के याद कर लो कि फर्स्ट का ट्रू, सेकंड का ट्रू, थर्ड का फॉल्स, एक्स वाई जेड जैसे भी हैं, ऐसे याद मत करो। इनको समझो कि वो कहना क्या चाहता है, स्टेटमेंट क्या है, उस बेसिस पे अपना आंसर चूज करो कि आप, आपकी जो स्टेटमेंट गिवन है वो ट्रू है या फॉल्स है। तो हम विद the reason यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट जो है वो क्या है, cube of any odd number is even. अगर हम किसी ओड नंबर का क्यूब करते हैं तो वो इवन आता है। चलिए चेक करते हैं, देखते हैं। मान लिया कोई भी ओड नंबर है हमारा वन है, वन का क्यूब करते हैं। वन का क्यूब मतलब क्या हो गया, one multiply one multiply one, one की मल्टीप्लाई कितने टाइम्स भी कर लो क्या आएगा, वन आएगा। क्या ये इवन नंबर है? नहीं है। तो इसका मतलब पहली बात तो यहीं पे चेक होगी हमारी जो ये कंडीशन गिवन है ये क्या गिवन है, फॉल्स गिवन है। चेक कर लिया। ऐसे ही हम थ्री का क्यूब करके देखते हैं, थ्री का क्यूब क्या आएगा हमारा ट्वेंटी सेवन, ये भी ओड आ रहा है। तो यहाँ पे क्या है हमारी कंडीशन फर्स्ट फॉल्स है। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, रीजन भी पता लग गया होगा। सेकंड पार्ट पे चलते हैं। A perfect cube does not ends with two zeros. अगर मान लिया किसी का हम परफेक्ट क्यूब करते हैं तो वो दो जीरोज से एंड नहीं होता है। यहाँ पे देखो does not ends with two zeros, तो टू जीरो से एंड नहीं होता है। तो चलिए देखते हैं, टेन का अगर हम क्यूब करके देखते हैं, टेन का क्यूब किया तो क्या होगा, ten multiply ten multiply ten, तो कितना आ गया हमारे पास, थाउजेंड। अब मान लिया और किसी का क्यूब करके देखते हैं, ट्वेंटी का क्यूब करके देखो, ट्वेंटी का क्यूब क्या हो जाएगा, twenty multiply twenty multiply twenty, कितने जीरो हैं, वन टू थ्री, तो थ्री जीरोज, और टू टू जा फोर, फोर टू जा एट। अब यहाँ पे देखो अगर हम किसी भी नंबर का क्यूब कर रहे हैं तो हमारे पास कितनी जीरोज आ रही हैं, थ्री जीरोज। तो उसने यही तो बोला है कि किसी का भी क्यूब रूट है हम करते हैं तो वो टू जीरो से एंड नहीं होता, टू से नहीं होता, बट कितनी से हो रहा है, थ्री से। तो उसने जो बात कही है वो बिल्कुल ट्रू कही है। तो यहाँ पे हमारा जो आ जाएगा आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू। हमेशा जो क्यूब होगा जीरोज वाले का वो हमेशा थ्री जीरो से एंड होगा, ना कि टू जीरो से। तो हमारा आंसर क्या हो गया सेकंड का, ट्रू। नेक्स्ट बात करते हैं, if square of a number ends with five, अगर हम किसी नंबर का स्क्वायर करते हैं जो कि फाइव से एंड होता हो, मतलब पांच से खत्म होता हो, then its cube end with twenty five, तो उसी नंबर का क्यूब जो है वो ट्वेंटी फाइव से खत्म होगा।
ऐसा चेक करना है। दोबारा समझते हैं क्या कहा है। अगर किसी नंबर का हम स्क्वायर करते हैं जो पाँच नंबर पाँच से एंड होता हो, मतलब जिसकी यूनिट डिजिट फाइव हो, जैसे हम एग्जांपल ले लेते हैं फाइव, फाइव का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो फाइव का स्क्वायर क्या आ गया twenty five. Then its cube ends with twenty five, क्या उसका क्यूब जो है वो ट्वेंटी फाइव से एंड होगा? तो देखो फाइव का क्यूब करके देखते हैं हम, फाइव का क्यूब क्या होगा हमारा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ पे तो हमारा ट्वेंटी फाइव से एंड हो रहा है क्यूब, बट हम क्या करेंगे, एक कंडीशन से तो हम ट्रू लिख नहीं सकते, अब कोई और कंडीशन से चेक करके देखते हैं। कोई और नंबर लेते हैं जिसके लास्ट में फाइव आता हो, ये आ गया फिफ्टीन। फिफ्टीन का अगर मैं स्क्वायर करता हूं तो हमारे पास आ जाएगा टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है भाई। अगर किसी नंबर का जो पाँच से एंड होता है उसका स्क्वायर करते हैं तो लास्ट में फाइव आता है, ठीक बात है। अब मैं अगर इसी नंबर का क्यूब कर दूं, मतलब फिफ्टीन की पावर थ्री कर दूं, तो क्या हमारे पास लास्ट की जो दो डिजिट आएंगी वो ट्वेंटी फाइव आएंगी? चेक करते हैं। यहाँ पे फिफ्टीन का क्यूब जो होगा वो क्या होगा हमारा थ्री थ्री सेवन फाइव। तो उसने तो बोला है कि ट्वेंटी फाइव आना चाहिए, बट हमारा क्या है सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पे कंडीशन क्या होगी हमारी रॉन्ग, तो जो उसने हमारे को स्टेटमेंट दिया वो क्या होगी हमारी फॉल्स, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपना fourth part. There is no perfect cube which ends with eight. ऐसा कोई भी परफेक्ट क्यूब नहीं है जो कि एट से एंड होता हो, मतलब जिसमें यूनिट डिजिट एट आती हो। ये तो गलत है भाई। अब देखो कैसे गलत है। अब जैसे मान लिया मैं बोल दूं कि ट्वेल्व का क्यूब कर दिया, ट्वेल्व का क्यूब क्या होगा हमारा वन सेवन टू एट होता है, लास्ट में तो एट आ गया, बट वो तो मना कर रहा है कि नहीं आना चाहिए, बट हो सकता है ऐसा। तो ट्वेल्व का अगर क्यूब करते तो लास्ट में एट आ रहा है। टू का क्यूब ले लो आप, टू का क्यूब करते हैं तो क्या आएगा एट आ गया। एट उसने तो मना किया है कि no perfect cube which ends with eight, ऐसा कोई परफेक्ट क्यूब होता ही नहीं जिसका लास्ट डिजिट एट आ जाए। तो यहाँ पे तो हमने गलत प्रूव कर दिया, तो यहाँ पे क्या क्या हो जाएगा हमारा आंसर फॉल्स हो जाएगा। I hope आपको फोर्थ पार्ट भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं अपना फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट के अंदर क्या है, the cube of two digit number may be a three digit number. उसने क्या कहा है कि अगर हम किसी भी टू डिजिट नंबर का क्यूब करते हैं तो वो एक थ्री डिजिट नंबर आ जाता है क्यूब होने के बाद। चलिए चेक करते हैं टू डिजिट नंबर कौन से होते हैं हमारे, वन जीरो टेन से लेके कहाँ तक चलते हैं नाइन्टी नाइन तक। नाइन्टी नाइन से आगे हंड्रेड आ जाएगा, थ्री डिजिट का आ जाएगा। टेन से पहले क्या आएगा नाइन, वो वन डिजिट का होगा। तो टू डिजिट के नंबर टेन से स्टार्ट होकर नाइन्टी नाइन तक जाते हैं। हम एक बार टेन का क्यूब करके देख लेते हैं, एक बार नाइन्टी नाइन का। तो क्या देखते हैं हम, इनका अगर क्यूब करते हैं तो वो क्या थ्री डिजिट का नंबर आता है या नहीं आता है। अब जैसे टेन का क्यूब करते हैं हम, टेन का क्यूब क्या आ जाएगा हमारा, ये आ गया हमारा थाउजेंड। अब थाउजेंड के अंदर डिजिट काउंट कर लो कितनी है, one two three four, four digit I, but उसने क्या बोला है कि थ्री डिजिट आती हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, ये गलत। अब 99 का भी करके देख लेते हैं। 99 का अगर क्यूब करते हैं तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी nine seven zero two double nine. तो यहाँ पे कितनी डिजिट आ गई, थ्री और थ्री सिक्स, तो मतलब थ्री डिजिट तो आ ही नहीं रही, तो ये क्या हो गया, हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई। आई होप ये पार्ट भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। नेक्स्ट चलते हैं अपने सिक्स्थ पार्ट पे। सिक्स्थ के अंदर क्या कहा है, the cube of two digit number may have seven और मोर डिजिट्स। अगर हम किसी दो डिजिट वाले नंबर का क्यूब करते हैं तो हमारे पास जो नंबर आता है ना, वो या तो सेवन डिजिट का आता है या सेवन डिजिट से ज़्यादा का आता है, तो ये चेक करना पड़ेगा। अभी देखो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया है, टेन का क्यूब किया था तो कितनी डिजिट आई थी, फोर, और जो मैक्सिमम टू डिजिट का नंबर होता है वो नाइन्टी नाइन होता है, उसके अलावा तो कोई नंबर है ही नहीं। अब नाइन्टी नाइन का क्यूब किया तो हमारे पास कितनी डिजिट आई, थ्री सिक्स डिजिट आई है, बट उसने क्या कहा है कि अगर किसी दो डिजिट के नंबर का क्यूब करते हैं तो या तो सात डिजिट आएंगी या सेवन से ज़्यादा आएंगी, तो ऐसा तो नहीं आ रहा। हमारी मैक्सिमम डिजिट कितनी आ रही है, सिक्स, तो यहाँ पे ये कंडीशन भी क्या हो जाती है हमारी, फॉल्स हो जाती है। यहाँ पे करके भी दिखा देंगे, maximum digit two digit number ninety nine है, उसका क्यूब क्या हो जाएगा, nine seven zero two double nine. तो मैक्सिमम डिजिट तो हमारी सिक्स ही आ रही है, बट उसने तो बोला है सेवन या सेवन से ज़्यादा आती हैं, तो वो क्या होगी, कंडीशन फॉल्स होगी। लास्ट कंडीशन जो है हमारी सेवंथ पार्ट के अंदर क्या है, the cube of a single digit number. अगर किसी सिंगल डिजिट नंबर का हम क्यूब करते हैं, it may be a single digit number, क्या वो एक सिंगल डिजिट नंबर हो सकता है? तो यहाँ पे देखते हैं, वन का अगर मैं क्यूब करता हूँ, वन क्या है, सिंगल डिजिट है, वन का क्यूब क्या होगा, वन। टू का क्यूब करता हूँ, टू का क्यूब क्या हो जाएगा, एट। तो यहीं से चेक कर लिया हमने, अगर सिंगल डिजिट नंबर का क्यूब कर रहे हैं तो हमारा नंबर जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, सिंगल डिजिट ही आ रहा है। तो हो सकता है कि अगर हम एक डिजिट वाले नंबर का क्यूब करें तो एक डिजिट का ही आंसर आ जाए। तो यहाँ पे कंडीशन क्या हो जाती है हमारी, ट्रू हो जाती है। आई होप ये पार्ट भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। विद द रीजन आपको ट्रू और फॉल्स से क्लियर हो गए होंगे। किसी भी पार्ट में कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज अपने क्लासमेट्स को जरूर चैनल के बारे में बताएं और सभी को शेयर करें, क्योंकि आने वाली क्लासेस की सभी क्लासेस की video up to twelfth class science और मैथ की वीडियोज इस चैनल पे आपको मिल जाएंगी। Thank you students for watching this video and thanks for your love and support.